हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मेरा नाम आकाश कुमार कुरील है और मैं आप लोगों से जैसे कह रहा था कि मैं आप लोगों को विभूतिनाथ घुमाने लेकर जाऊंगा। तो आज दोस्तों हम विभूतिनाथ जा रहे हैं और हम विभूतिनाथ के गेट पर पहुंच चुके हैं। आप गेट गेट को देख सकते हैं और इसी के साथ हम भोले बाबा का नाम लेकर शुरू करते हैं सफ़र। तो हम जा रहे हैं भोले बाबा के मंदिर के पास। अब आपको जल्द ही भोले बाबा से मिलवाने और इसी के साथ जो बोलिए भोलेनाथ की जय। तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं भोले बाबा के दरबार में, यहाँ पे उनके मंदिर में। और उनके यहाँ के मंदिर के आसपास देखिए आप लोग दुकानें कैसी हैं। तो जैसा कि दोस्तों हम भोले बाबा के पुराने मंदिर में आपको पहले लेकर चलते हैं, ठीक है। तो आप लोग थोड़ा इंतज़ार कीजिए, हम बाबा को बाबा से आपकी मिल, मिलना जल्दी करवाएंगे। तो जैसा कि दोस्तों हम लोग भोले बाबा के पुराने मंदिर में पहुंच चुके हैं और आप लोगों को भोले बाबा का दर्शन करवाने लेकर आ चुके हैं। तो पहले पुराना भोले बाबा का मंदिर यही था, आप लोग देख सकते हैं। ये आप लोग घंटे को देख सकते हैं, घंटे को बजाया जाता है। भोले बाबा भोले बाबा का ये पुराना मंदिर है, आप लोग देख सकते हैं। घंटा अभी तक बाज रहा है। कि दोस्तों आप लोगों को हम भोले बाबा का पुराना मंदिर दिखा सकते हैं। भोले बाबा भी यहाँ पर बैठे हुए हैं, आप लोग देख लीजिए। ये देखिए, बोलिए भोलेनाथ की जय। मैंने भोले बाबा के पुराने मंदिर को तो देखा और भोले बाबा को भी देखा। अब हम भोले बाबा की बड़ी मंदिर पे के पास आपको जल्दी से लेकर चलेंगे। जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं भोले बाबा का मंदिर वहाँ पे है और पहले हम जाएंगे जल भरने, वहाँ से जल भर के आएंगे। जहाँ से जल भरा जाता है वो भी वो कुंड आपको दिखाएंगे कि कितना अच्छा वहाँ का सब कुछ बनावट है। हमारी सरकार ने यहाँ यहाँ पे काफ़ी मदद किया है कुंड को बनाने में, यहाँ के पूरे मंदिर का विकास करने में। आप लोग आप लोगों को मैं लेकर चलता हूँ वहाँ पे। तो जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ से लोग जल भरते हैं, वो जगह आ चुका है, वो कुंड आ चुका है।
और उधर जंगल है, लोग जा रहे हैं घूमने।
और वो जो आगे आगे लोग जा रहे हैं उसके आगे भी एक कुंड है जहाँ पे लोग जल भरते हैं, लेकिन हम वहाँ पे नहीं जा रहे हैं, हम यहीं यहीं तक सीमित रहेंगे।
ये बाहर कहाँ चले गए यार?
देखिए दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं, लोग ऐसे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ इसमें छोटी छोटी मछलियाँ भी हैं, ये देख सकते हैं। ये हमारे भैया हैं जो कि जल भर रहे हैं भोले बाबा को चढ़ाने के लिए। और दोस्तों एक मछली आने वाली है, देखिए ऊपर ऊपर आने वाली है, ये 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 जी हमारे भैया को भी देखिए आप लोग। दोस्तों आप लोगों ने तो ये जल भरने वाले कुंड को भी देख ही लिया और इस, इसी इसी के साथ जल्दी जल्दी हम आपको भोले बाबा के पास भी लेकर चलते हैं, क्योंकि काफ़ी दिनों से मैं आप लोगों से कह रहा था कि मैं भोले बाबा से मिलवाऊंगा, भोले बाबा से मिलवाऊंगा, तो आपको मैं मिलवाने लेकर जा रहा हूं। बस कुछ ही कुछ ही देर में आप लोग भोले बाबा को देखेंगे। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि अब हम भोले बाबा की तरफ चल चुके हैं। दोस्तों अगर आप लोग यहाँ पे अगर घूमने आए हैं और जल चढ़ाने के लोटा वोटा नहीं लेकर आए हैं तो यहाँ पे वो सब मिल जाता है। यहाँ पे बेलपत्री मिल जाएगी आपको, फूल मिल जाएगा, सब कुछ मिल जाएगा। यहाँ पे लोटा मिल जाएगा, भैया लोग लोटा वोटा सब कुछ देते हैं, जैसा कि हमारे भैया लोग भैया जी फूल लेने जा रहे हैं। दोस्तों अब हम लोग भोले बाबा के मंदिर के पास में आ चुके हैं। आप लोग देख सकते हैं कि कितना प्यारा सब कुछ लग रहा है, सजा हुआ है सब कुछ। यहाँ पे सावन में सोमवार के दिन काफ़ी ज़्यादा भीड़ रहती है। दोस्तों हम लोग भोले बाबा के मंदिर में एंटर हो रहे हैं। ये बंदर को आप लोग देखिए, ये देखिए ये। और दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ के नंदी बाबा जो हैं उनसे उनका दर्शन आप लोगों को करवा दूं। आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों आप लोग देखिए कि भोले बाबा के मंदिर में हम लोग आ चुके हैं और हमारे भोले बाबा जो कि अंदर अंदर हैं।
निकाल देखो ना सब ना कहाँ है पानी बना है। हमार नहीं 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 सब है।
यहाँ दोस्तों आप लोग भोले बाबा को देखिए।
हाँ न्याय तो रहा यार ये नहीं देखो फोटो कितना
दोस्तों आप लोग देख सकते हैं घंटे लगे हुए हैं, हम घंटे बजाएंगे।
अभी नहीं जाए वाले।
तो आप लोग भोले बाबा को मिल, भोले बाबा से मिलिए।
जाए।
आपको यहाँ पे आना चाहिए, काफ़ी अच्छा जगह है ये। यहाँ पे काफ़ी श्रद्धा रहती है लोगों के, लोग आते हैं, लो, लोग कजरी कजरी तीज में लाखों की तादाद में लोग आते हैं। पीछे के द्वार से भी आप लोगों को भोले बाबा से भोले बाबा का पूरा मंदिर दिख, दिखा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, ये आप लोग देख सकते हैं भोले बाबा का पूरा मंदिर यही है, आप लोग देख लीजिए। यहाँ पे लोग धूप अगरबत्ती जलाते हैं, कपूर जलाते हैं, हवन होता है यहीं पे। तो आप लोगों को हम गणेश जी के मंदिर में भी लेकर चलते हैं। ये है ये है हमारे गणेश जी का मंदिर, आप लोगों को मैं अंदर लेकर चलता हूँ। लोग देखिए कि यहाँ पे काफ़ी सारी जो है शिवलिंगें हैं, यहाँ पे भी लोग जल चढ़ाते हैं। और हम आप लोगों को एक जहाँ और लेकर चलते हैं जहाँ की यहाँ के जो महंत लोग थे, संत लोग थे, जो कि पहले यहाँ के मंदिर का पूरा देख रेख करते थे, पूजा पाठ करते थे, उनकी यहाँ पे समाधियाँ बनी हुई हैं, उनको भी आप लोगों को हम दिखा रहे हैं। ये आप लोग देख सकते हैं। आप लोगों को अब हम पार्वती माता का मंदिर दिखा रहे हैं, दिखाने जा रहे हैं, आप लोग देख लीजिए। दोस्तों ये है माता पार्वती का मंदिर, आप लोग देखिए। और आप लोगों को हम अंदर भी लेकर चलते हैं। माता पार्वती यहाँ पे बैठी हुई हैं, आप लोगों को हम दिखा रहे हैं। यहाँ पे गणेश जी भी हैं, शंकर जी भी हैं। ये देखिए आप लोग, गणेश जी बैठे हुए हैं, यहाँ पे भी गणेश जी हैं। हमारी माता पार्वती हैं और हमारे भोले बाबा बैठे हुए हैं, शिव जी। इसी के साथ हम आप लोगों को बजरंग बली के मंदिर भी लेकर चलेंगे, जो कि यहाँ पे पास में ही है हमारे। आप लोगों को हम वहाँ पे लेकर चलेंगे, बजरंग बली के दर्शन करवाएंगे, आप लोग देखिए देखिएगा। देखिए दोस्तों, हम लोग बजरंग बली के मंदिर पे आ चुके हैं आप, और आप लोग देख सकते हैं कि कितनी बड़ी मंदिर है यहाँ पे। और इसी के साथ हम अंदर प्रवेश करते हैं, जो कि हमारे पंचमुखी बजरंग बली जी हैं, पंचमुखी। जी हाँ दोस्तों, आप लोग देखिए।
और इसी के साथ आप लोग बोलिए बजरंग बली की जय। तो अब हम आपको लेकर चलते हैं अन्नपूर्णा माता के मंदिर पे, और ये सफ़र इसके बाद यहीं से ख़त्म हो जाएगा। यहाँ पे दुकानें हैं,
टेस्टर लीजिए दस रुपया में, पाउडर का डब्बा लीजिए दस रुपया में, रुमाल है दस रुपया में।
आप कुछ भी यहाँ से खरीद सकते हैं माता के मंदिर में। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं अन्नपूर्णा माता को, जो कि यहाँ पे विराजमान है।
अगरबत्ती साहब बाहर रख दीजिए।
हाँ हाँ भैया।
यहाँ पे अन्नपूर्णा माता को खुश करने के लिए यहाँ पे लोग इनका डंका बजवाते हैं, आप लोग देखिए। लोग दोस्तों यहाँ पे अन्नपूर्णा माता को खुश करने के लिए यही किया जाता है और उनको भोग लगाया जाता है। तो दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगा आप लोग हमको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और हमारी वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तक और इसी वजह से आप लोगों को आप लोगों को मेरी नई नई वीडियोस मिलती रहेंगी। इसके बाद हम आपको लेकर चलेंगे सोनपत्ती। तो इसी के साथ Jay bholenath, Jay bholenath.